क्या भाई लोग, भूख लगी है तो घंटी दबाने का और नई नई रेसिपीज चेक करने का।
हेलो दोस्तों, Nutrela फूड तक में आपका बहुत स्वागत है। मेरा नाम है शेफ विष्णु और आज मैं आपके साथ एक बहुत ही हेल्दी और इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाऊंगा जिसका नाम है Makkai Soya Pakora. ये बहुत ही एक हेल्दी रेसिपी है। In fact lot of protein इस रेसिपी के अंदर है और बहुत जल्दी झटपट बनने वाली रेसिपी है। सोया Makkai Pakora के लिए सबसे पहले मैं डालूंगा Nutrela सोया ऑयल। बहुत ही हेल्दी ऑयल है ये कुकिंग के लिए। अब मैं इसमें डालूंगा बारीक कटा हुआ लहसुन, 2 टीस्पून ऑफ लहसुन। अब मैं डालूंगा 1 टीस्पून ऑफ अदरक, a teaspoon of green chillies. 1 teaspoon green chilli use कर रहा हूँ। अगर आप तीखा पसंद करते हैं, चटपटा पसंद करते हैं तो आप अपने हिसाब से इसमें चिलीज ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। कॉर्न 2 से 3 मिनट तक इसको मैं पकाऊंगा। थोड़ा सा नमक ऐड करूंगा मैं इसमें। कॉर्न को कुक करने के बाद ये Nutrela सोया ग्रैन्यूल्स मैंने पहले से ही सोक कर रखे थे और उनको मैंने अब स्ट्रेन कर लिया है। कॉर्न का मिक्सचर मेरा ऑलरेडी कुक हो गया है। अब इसमें मैं ऐड करूंगा सोया Nutrela ग्रैन्यूल्स, जो मैंने पहले इसे पानी में सोक करा है 10 मिनट तक, उसके बाद इसको मैंने स्ट्रेन कर लिया है। ग्रैन्यूल्स को डालने के बाद अब मैं इसमें डालूंगा red chilli powder, 1 teaspoon of red chilli powder, teaspoon of amchur powder and 1 teaspoon of jeera powder. अब इसको 1 से 1.5 मिनट तक अच्छे से हम चलाएंगे ताकि सारे मसाले जो भी हमने इसके अंदर ड्राई स्पाइसेस डाले वो अच्छे से मिक्स हो जाए। इस रेसिपी में मैं कॉर्न यूज़ कर रहा हूँ। आप चाहे तो इसके अंदर अपनी मनपसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, पनीर यूज़ कर सकते हैं, मटर यूज़ कर सकते हैं। मिक्सचर मेरा अब ये कुक हो चुका है। अब इसको थोड़ा सा मैं ठंडा करूँगा। 10 से 15 मिनट में इसको ठंडा करूँगा। तब तक हम अपना तेल गरम कर लेते हैं। फ्राइंग के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ soya Nutrela oil. Healthy oil है, फ्राइंग के लिए बेस्ट है, लो कोलेस्ट्रॉल ऑयल है। तेल मेरा गर्म हो रहा है, तब तक मैं अपना मिक्सचर रेडी कर लेता हूँ पकौड़ों का। ये मसाला मेरा ठंडा हो गया है। इसमें मैं ऐड करूँगा बेसन। बाइंडिंग के लिए बेसन ऐड कर रहा हूँ इसमें मैं। थोड़ा सा नमक, बारीक कटा हुआ धनिया, पानी। अब इस सारे मिक्सचर को हम अच्छे से मिलाएंगे।
सोया Nutrela बहुत ही न्यूट्रिशियस है ये, और पकोड़े इसके बहुत ही टेस्टी और न्यूट्रिशियस भी बनते हैं, हेल्दी भी हैं हेल्थ के लिए। और स्नैक टाइम पकोड़ा है ये। ऑफिस से आए, कभी भी स्नैक्स खाने का मन हो तो कभी भी आप शाम को घर पे आराम से बना सकते हैं। ईजी टू मेड रेसिपी है, जल्दी बनने वाली रेसिपी है और बड़े ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं इसके अंदर। मिक्सचर हमारा रेडी हो चुका है, अब हम इसको फ्राई करते हैं। ऐसे आप इसको हाथ में लेंगे, हम इसके छोटे छोटे गोल गोल हम पकौड़े बनाएंगे और हम गरम तेल में डाल देंगे। मैं इसको बॉल शेप दे रहा हूँ, आप चाहें तो ट्रायंगल, टिक्की, बड़ा छोटा जैसा आपको पसंद हो वैसे ही इसको शेप देके फ्राई कर सकते हैं। पकौड़े हमारे फ्राई होकर रेडी हो चुके हैं। आइए इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा गोल्डन, बहुत ही बढ़िया पकौड़े वाला कलर आया इसके ऊपर। तैयार है हमारे सोया मकई पकौड़े। आइए हम इसको प्लेट करते हैं। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं, चटपटे हैं, मसालेदार हैं। इवनिंग स्नैक्स हो चाहे मॉर्निंग में चाय के साथ हो, कभी भी आप इस रेसिपी को एंजॉय कर सकते हैं। साथ में इसके मैं सर्व करूंगा टमाटो केचप। तैयार है हमारा Nutrela Makkai Pakora. ऐसी हमारी और रेसिपीज़ के लिए लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए।